छिन्नोपि रोहति तरुः, क्षीणोप्यु, छिन्नोपि रोहति तरुः, क्षीणोप्युपचीयते पुनश्चंद्रः इति विमृशन्तः सन्तः संतप्यन्ते न लोकेषु। सबसे पहले यह जो श्लोक है, इसमें जो विभिन्न संधियुक्त पद हैं, उन संधियुक्त पदों को हम चिन्हांकित करते हैं और उनका संधि विच्छेद करते हैं। इससे श्लोक के भावार्थ को समझने में सरलता होगी। तो छिन्नोपि प्रथम शब्द है, छिन्न धन अपि इति छिन्नोपि, यहाँ विसर्ग संधि का प्रयोग हुआ है। इसी तरह से क्षीणोप्युपचीयते, क्षीण धन अपि धन उपचीयते, क्षीण धन अपि, यहाँ विसर्ग संधि का प्रयोग हुआ। अपि धन उपचीयते, यहाँ पर यण स्वर संधि का प्रयोग हुआ। इसी तरह से शब्द आया है पुनश्चंद्र, पुनः धन चंद्र इति पुनश्चंद्र, यहाँ विसर्ग संधि का प्रयोग हुआ। तो इस तरह से हम विभिन्न जो संधियुक्त पद होते हैं, चाहे किसी श्लोक में प्रयुक्त हो या गद्यांश में प्रयुक्त हो, उन्हें हमें चिन्हांकित करना चाहिए और उन्हें हमें संधि विच्छेद कर लेना चाहिए। इससे हम कही गई बातों के भावार्थ को, अर्थ को भली भांति समझ सकते हैं। छिन्न अपि रोहति तरुः, तरुः कहा जाता है वृक्ष को या पेड़ को, इन्हें पादप भी कहा जाता है। पादेन पिबति इति पादपः। तो छिन्नोपि रोहति तरुः, ध्यान दीजिएगा, तरुः यह जो कर्ता पद है और इसका क्रियापद क्या है, रोहति। कभी-कभी प्रश्न पूछा जाता है, छिन्नोपि रोहति तरुः अस्मिन वाक्ये कर्ता पदम चिनुत, इसमें कर्ता पद कौन सा है ये चुन, चुन कर लिखो। या कभी कहा जाता है चिन्नोपि रोहति तरुः अस्मिन वाक्ये क्रियापदम चिनुत। तो इस तरह से कर्ता पद और क्रियापद को चुनने के लिए कहा जा सकता है। तो यह जो वाक्य है छिन्नोपि रोहति तरुः, इसमें कर्ता पद है तरुः और इसी वाक्य में क्रियापद है रोहति। तो कर्ता पद और क्रियापद की हम इस तरह से पहचान कर लिख सकते हैं। तो छिन्न, छिन्न मतलब होता है काटने पर, और अपि, अपि यह अव्यय पद है और इसका तात्पर्य होता है भी। रोहति, रोहति का मतलब होता है बढ़ता है। तरुह, तरुह का मतलब होता है वृक्ष, अर्थात वृक्ष तरुह छिन्न अपि रोहति, वृक्ष काटने पर भी बढ़ते हैं। आप सबने देखा है आपके आसपास बहुत से वृक्ष होते हैं, जिन वृक्षों को काट दिया जाता है उसके बाद भी वे बढ़ते हैं। जैसे आप देख रहे हैं यहाँ कुछ वृक्ष हैं जिनको काट दिया गया है, लेकिन कुछ समय पश्चात देखते हैं तो उन वृक्षों से फिर नई नई कोपलें निकलने लगती हैं, नई नई शाखाएं निकलने लगती हैं और इस तरह से काटा हुआ जो वृक्ष है वो क्या हो जाता है, जो कटा हुआ वृक्ष है पुनः शाखाओं के निकलने से वो पुनः हरा भरा हो जाता है और बड़ा एक पेड़ बन जाता है। तो इसलिए कहा गया है छिन्नोपि रोहति तरुह, वृक्ष काटने पर भी बढ़ते हैं। क्षीणो क्षीण अपि उपचीयते पुनः चंद्रः, और इसी तरह से क्षीण अपि घटने पर भी हम चंद्रमा को देखते हैं, चंद्रमा को देखते हैं, चंद्रमा कभी पूरे अपने आकार में दिखाई देता है और कभी देखते हैं तो उसका आकार क्रमशः कम होते चला जाता है और इस तरह से एक स्थिति ऐसी आती है जब चंद्रमा बिल्कुल दिखाई नहीं देता है। चंद्रमा दिखाई नहीं दिया, इसका मतलब क्या हुआ? क्या लुप्त हो गया? क्या पुनः उसका आविर्भाव नहीं होगा? होगा, होता है। तो जिस तरह से एक पूरा चंद्रमा धीरे धीरे करके कम होता चला जाता है, उसकी कलाएं कम होती हैं और वह एक समय ऐसा आता है जब वह विलुप्त हो जाता है। हम पूर्णिमा की तिथि कहते हैं। पूर्णिमा की तिथि वह तिथि होती है जिसमें चंद्रमा पूरा दिखाई देता है और उसके पश्चात क्रमशः वह घटते जाता है और एक स्थिति आती है जब दिखाई नहीं देता है। यह जो समय होता है वह होता है अमावस्या, जिसमें चंद्रमा बिल्कुल दिखाई नहीं देती। लेकिन क्षीण अपि उपचीयते, कम होते जाने पर भी या नष्ट होते जाने पर भी कलाएं नष्ट होती चली गई, उपचीयते पुनः फिर से वो क्या करता है, फिर से वृद्धि को प्राप्त करता है, फिर से बढ़ता जाता है। तो जो चंद्रमा अमावस्या के दिन बिल्कुल नहीं दिखाई दे रही थी, वह उसके बाद पुनः क्रमशः धीरे धीरे करके उसकी कलाएं बढ़ती जाती हैं और पुनः वह पूर्णिमा के आते आते पूरे आकार को प्राप्त कर लेती है। इसलिए कहा गया है क्षीण अपि उपचीयते पुनश्चंद्रः। इसी तरह से चंद्रमा जो है वह क्षीण होने पर भी, अर्थात उसकी कलाएं नष्ट होने पर भी वह अपने आकार को बढ़ता हुआ पुनः प्राप्त कर लेता है। इति विमृशन्तः संतः, तो जो संत होते हैं वे इति ऐसा विचार करके, अर्थात संसार में कोई भी चीज शाश्वत नहीं है, जो है वह नष्ट होगा और जो नष्ट हुआ है वह पुनः होगा। इति विमृशन्तः, इस प्रकार विचार करते हुए संतः संत जो होते हैं वे, सज्जन जो होते हैं वे, संतप्यन्ते न लोकेशु लोकेशु मतलब संसार में, न मतलब होता है नहीं, संतप्यन्ते मतलब होते हैं दुखी होते हैं या पीड़ित होते हैं। तो जो संत होते हैं वे निर्विकार भाव से नष्ट होने पर भी या प्राप्त होने पर भी वे जानते हैं संसार का यह नियम है कि जो आया है वो जाएगा और जो गया है वो आएगा। अर्थात जो कम हुआ है वह बढ़ेगा और जो बढ़ा हुआ है वह कम होगा। संसार में सुख और दुख जो होते हैं इसी तरह के होते हैं, चक्रवत घूमते हैं। सुख और दुख भी जीवन में क्रमशः आते और जाते रहते हैं। तो इसलिए जो संत होते हैं वे इस सार को जानते हैं, इसलिए इस पर कम होने या नष्ट होने और बढ़ने की स्थिति को विचार करते हुए वे न लोकेशु संतप्यन्ते संतः, संत जो हैं इस संसार में दुखी या पीड़ित नहीं होते हैं। वे संसार के इस मर्म को, इस रहस्य को भली भांति जानते हैं, इसलिए वे दुखी नहीं होते हैं। तो छिन्नोपि रोहति तरुह, काटने पर भी वृक्ष बढ़ते हैं। क्षीण अपि उपचीयते पुनश्चंद्रः, घटने या क्षीण होने पर भी चंद्रमा पुनः बढ़ता है, अर्थात वृद्धि को प्राप्त होता है। इति विमृशन्तः, इस प्रकार विचार करते हुए लोकेशु संतः, संसार में संत न संतप्यन्ते, वे दुखी नहीं होते हैं। तो ये श्लोक का अर्थ हुआ और श्लोक के आधार पर कुछ प्रश्न पूछे जाते हैं। जैसे क्या प्रश्न पूछे जा सकते हैं? प्रश्न पूछा जा सकता है, वृक्षः इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके किम पदम प्रयुक्तम, अर्थात वृक्ष इस पद के पर्याय अर्थ में कौन सा पद श्लोक में प्रयुक्त हुआ है? तो वृक्ष, हाँ, हाँ, तो कौन सा पद प्रयुक्त हुआ है? बिल्कुल सही, तरुः। तो वृक्षः इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके प्रयुक्त पदम अस्ति तरुः। इस तरह प्रश्न पूछा जा सकता है, सूर्यः इति पदस्य विपर्यय पदम अस्मिन् श्लोके किम पदम प्रयुक्तम, अर्थात सूर्यः इस पद के विलोम अर्थ में कौन सा पद प्रयुक्त हुआ है?
तो सूर्य का विलोम कौन सा शब्द यहाँ प्रयुक्त हुआ है? बिल्कुल सही, चंद्र। तो सूर्य इति पदस्य विलोम पदम अस्मिन् श्लोके प्रयुक्त पदम अस्ति चंद्रः, ऐसा लिखे, हो गया। हाँ, इस तरह से पूछा जा सकता है लोकेशु, लोकेशु इति पदे प्रयुक्त विभक्ति वचनम लिखत, अर्थात लोकेशु यह जो पद है इसमें कौन सी विभक्ति और वचन का प्रयोग हुआ है यह लिखिए। तो सबसे पहले आपको जानना होगा कि लोकेशु शब्द बना कैसे है। लोकेशु शब्द का मूल क्या है? लोकेशु शब्द का मूल है लोक। लोक शब्द का आप शब्द रूप चलाएंगे तो आप देखेंगे सप्तमी विभक्ति बहुवचन में रूप प्राप्त होता है लोकेशु। सप्तमी विभक्ति में इसका रूप बनता है लोके, लोकयोः, लोकेशु, अर्थात लोकों में, अर्थात संसार में। तो इस तरह से जो विभिन्न पद हैं उसके विषय में प्रश्न पूछा जा सकता है। क्योंकि आपने श्लोक भली भांति समझ लिया है, अर्थ भली भांति समझ लिया है, विभिन्न पदों को भली भांति आपने समझ लिया है, तो निश्चित रूप से इस तरह के जो प्रश्न पूछे जाएंगे इनके उत्तर आप देने में समर्थ होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला श्लोक है यथा चतुर्भिः कनकं परीक्ष्यते निघर्षण छेदन ताप ताडनैः तथा चतुर्भिः पुरुषः परीक्ष्यते त्यागेन शीलेन गुणेन कर्मणा। यथा, यथा का तात्पर्य होता है जैसे, यह अव्यय पद है। जैसे हम हिंदी में उदाहरण कहते हैं, उस अर्थ में संस्कृत में प्रयुक्त होने वाला यह पद है यथा। इसका तात्पर्य होता है जैसे। चतुर्भिः, चतुर्भिः चतुर्मूल शब्द है, इसका तृतीय विभक्ति बहुवचन का यह रूप है। और चार प्रकार से कनकम, कनकम कहा जाता है स्वर्ण को, स्वर्ण, सुवर्ण, कनक, ये इसके पर्याय हैं। परीक्ष्यते, परीक्ष्यते शब्द कैसे बनता है? परीक्ष्यते का मतलब होता है परीक्षण किया जाता है। बहुत से लोग इसका तात्पर्य लेते हैं भिन्न तरह से, लेकिन इसका वास्तविक अर्थ क्या होता है? परिधन इक्ष्यते, इक्ष धातु है और इसका तात्पर्य होता है देखना। इसी शब्द से बना हुआ शब्द है परीक्षा।
परिधन इच्छा नहीं होता है उसका संधि विच्छेद। क्या होता है? परिधन इक्ष धन टाप इति परीक्षा। और इक्ष का मतलब होता है अवलोकन करना या देखना। तो इक्ष धातु है, आत्मनेपद में इसका रूप बनता है। तो उसी इक्ष धातु का लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का यह रूप है, इसमें परि उपसर्ग का योग हुआ है। परिधन इक्ष और लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का रूप, तो इस तरह से रूप बन गया परीक्षते, परिधन इक्ष्यते इति परीक्ष्यते। यहां पर दीर्घ स्वर संधि का प्रयोग हुआ। निघर्षण छेदन ताप ताज नहीं है, यह एक सामासिक पद है। समास अलग करें तो क्या होगा? निघर्षणम छेदनम तापम ताडनम तैः च। निघर्षणम च छेदनम च तापम च ताडनम च तैः इति। ये क्या हुआ? द्वंद्व समास, अर्थात निघर्षण घिसने पर, छेदने, छेदन कहते हैं काटने को, काटने पर, और ताप तपाने पर, और ताज नहीं है, ताज नहीं कहते हैं, ताज कहते हैं पीड़ा, पीटने पर। तो कनकम स्वर्ण की, सोने की परीक्षा किस तरह से की जाती है? यथा चतुर्भिः कनकम परीक्षते, जिस प्रकार से सोने की, सोना आप सभी जानते हैं, स्वर्ण एक धातु है, उसको कनक भी कहा जाता है। तो यथा चतुर्भि, जैसे चतुर्भि चार प्रकार से कनकम, कनक अर्थात स्वर्ण या सुवर्ण की परीक्षते, परीक्षा किया जाता है। कैसे? निघर्षण अर्थात घिसकर, छेदन काटकर, ताप आग में तपाकर, ताड़ नहीं है और पीट कर, इन चार विधियों से सोने की परीक्षा ली जाती है, अर्थात परख की जाती है कि वास्तव में वह सोना कितना शुद्ध है। इसकी परीक्षा जो है इन चार प्रकारों प्रकारों से की जाती है। एक तो घिस कर किया जाता है, काट कर किया जाता है, उसको आग में तपा कर किया जाता है और उसको पीट पीट कर किया जाता है, अर्थात उसमें तन्यता है कि नहीं यह देखा जाता है। तो इस तरह से सोने की परीक्षा इन चार प्रकारों से की जाती है। जैसे सोने की परीक्षा इन चार प्रकारों से की जाती है, वैसे ही तथा चतुर्भिः पुरुषः परीक्षते, ऐसे ही चार प्रकारों से जो पुरुष होते हैं उनकी भी परीक्षा की जाती है, जो सज्जन होते हैं उनकी परीक्षा भी इन चार प्रकारों से की जाती है। कौन कौन से चार प्रकार से?
त्यागेन, त्याग से, यदि वह सज्जन है तो उसमें त्याग का गुण होना चाहिए। शीलेन, वह व्यवहारशील होना चाहिए, व्यवहार से, शील से या व्यवहार से, और गुणेन, और गुणों से, कर्मणा और कर्म से, अर्थात जो सज्जन है उनमें त्याग, शील, गुण और कर्म, इन चार प्रकारों से उसकी परीक्षा की जाती है। तो इस तरह से यहाँ इस श्लोक में कनक और जो सज्जन हैं, पुरुष हैं, उनकी तुलना की गई है, एक समानता उनमें स्थापित की गई है। कनक की परीक्षा भी चार प्रकार से और उसी तरह से पुरुष की परीक्षा भी चार प्रकार से की जाती है, यह बताया गया है। इस श्लोक में आइए इस श्लोक का अर्थ एक बार देखते हैं। यथा चतुर्भिः कनकम परीक्षते निघर्षण छेदन तापताडनिः तथा चतुर्भिः पुरुषः परीक्षते त्यागेन शीलेन गुणेन कर्मणा। जिस तरह घीस कर, काट कर, आग में तपा कर और पीट कर, इन चार विधियों से सोने की परीक्षण, परीक्षा की जाती है, परीक्षण किया जाता है, उसी प्रकार त्याग, शील, गुण और कर्म, इन चार आधार पर पुरुष का परीक्षण किया जाता है। अब श्लोक से संबंधित विभिन्न प्रश्न भी पूछे जा सकते हैं, जैसे अस्मिन् श्लोके प्रयुक्त अव्यय पदम चिनुत, अर्थात इस श्लोक में कौन से अव्यय पदों का प्रयोग हुआ है उनको चयन करके हमें लिखना है। तो अव्यय पद के विषय में आप जानते हैं, अव्यय पद वे पद होते हैं जिनका प्रयोग किसी भी वाक्य में किया जाए, उनका स्वरूप कभी बदलता नहीं है, वे पद अव्यय पद हैं। तो ऐसे कौन से पद हैं? जैसे हम देखते हैं यथा, इसका स्वरूप कभी बदलता नहीं है, इसलिए क्या हुआ, अव्यय पद है। इसी तरह से तथा, यह कौन सा है, यह भी अव्यय पद है। तो इस श्लोक में जो प्रयुक्त अव्यय पद हैं वे हैं यथा और तथा। शेष जो शब्द हैं वो उनके रूप बनते हैं, उनका स्वरूप बदल जाता है, इसलिए वे पद अव्यय नहीं हैं। श्लोक से संबंधित प्रश्न पूछा जा सकता है, जैसे स्वर्णम इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके किम पदम प्रयुक्तम, अर्थात स्वर्ण, स्वर्णम यह जो कहा गया है इसके पर्याय के रूप में इस श्लोक में कौन सा पद प्रयुक्त हुआ है? तो कौन सा पद प्रयुक्त हुआ है? बिल्कुल सही, कनकम। तो स्वर्णम इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके प्रयुक्त पदम अस्ति कनकम।
इसी तरह से भिन्न तरह से प्रश्न पूछा जा सकता है, जैसे क्रिया रूप को पहचानने के लिए कहा जा सकता है, जैसे परीक्षते इति क्रिया पदे किम लकारम प्रयुक्तम, इसमें कौन सा लकार का प्रयोग हुआ है। तो आप चूंकि भली भांति इसको अध्ययन किए हैं, पढ़े हैं, समझे हैं, तो उत्तर बता सकते हैं। परीक्षते इसमें क्या है, यह लट लकार है। और फिर पूछा जाए तो आप बता सकते हैं कि नहीं, लट लकार का प्रथम पुरुष एक वचन का यह रूप है। और साथ ही आप यह भी बता सकते हैं कि परिधन इक्ष धातु में फिर लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का यह रूप है, तब जाकर बनता है क्या, परीक्ष्यते। और इसका शब्दार्थ भी पूछा गया, यदि पर, इसका शब्दार्थ भी पूछा जाए तो आप कह सकते हैं परीक्षते का तात्पर्य होता है परीक्षण किया जाता है। ऐसे ही त्यागेन शीलेन गुणेन कर्मणा, ये जो शब्द हैं इन सभी शब्दों में कौन सी विभक्ति प्रयुक्त हुई है? सीलेन। सीलेन का मूल शब्द क्या है? सीलेन का मूल शब्द है सील। इसमें तृतीय विभक्ति एक वचन का प्रयोग हुआ, जैसे बालक से बालकेन बनता है, राम से रामेण बनता है, फल से फलेन बनता है, इसी तरह से सील से क्या बना है? सीलेन बना है। त्याग से त्यागेन बना है, गुण से गुणेन बना है, और कर्म से कर्मणा बना है। कर्मणि मूल शब्द है इसका, और उसका फिर रूप बनता है क्या? कर्मणा। तो त्यागेन, शीलेन, गुणेन, कर्मणा, इन सभी शब्दों में क्या है? तृतीय विभक्ति का प्रयोग हुआ है। तो इस तरह से विभिन्न शब्दों के रूप पहचानने के लिए आपको परीक्षा में पूछा जा सकता है, तो इसके लिए आप सभी निश्चित रूप से तैयार हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए हमारा अगला श्लोक है, न सा सभा यत्र न सन्ति वृद्धा न ते वृद्धा ये न वदन्ति धर्मम नासौ धर्म नासौ धर्मो यत्र न सत्यमस्ति न तत् सत्यम यच्छलेनाभ्युपेतम। न, देखिए इस श्लोक में बहुत से अव्यय पदों का प्रयोग हुआ है, विशेषकर न इस अव्यय पद का अनेक बार प्रयोग हुआ है। न यह निषेधवाचक अव्यय पद है और इसका तात्पर्य होता है नहीं। न सा सभा, सा, सा कैसे बनता है? सा शब्द का मूल शब्द है तद, तद यह सर्वनाम पद है और इसका प्रयोग यहां पर स्त्रीलिंग प्रथम विभक्ति एक वचन में हुआ है तो तद का प्रथम विभक्ति एक वचन स्त्रीलिंग में रूप बनता है सा सा ते ताह, इस तरह से इसका रूप बनता है। तो न सा सभा, वह सभा किसके लिए प्रयुक्त हुआ है? सा सर्वनाम जो है यह सभा इस पद के लिए प्रयुक्त हुआ है, तो वह सभा नहीं है। यत्र, यत्र इसका तात्पर्य होता है जहां, और यह स्थानवाचक अव्यय पद है। तो न सा सभा यत्र न सन्ति वृद्धाः, सन्ति अस धातु है, लट लकार प्रथम पुरुष बहुवचन का रूप है, अस्ति स्तः सन्ति, इस तरह से इसका रूप बनता है और इसका तात्पर्य क्या होता है? हैं। तो यत्र न सन्ति वृद्धा, और जहां वृद्ध नहीं हैं, न ते वृद्धा, और वे वृद्ध नहीं हैं। ये न वदन्ति धर्मम, जो धर्म की बातें नहीं कहते हैं। तो न सा सभा यत्र न सन्ति वृद्धा, ये एक पद हुआ। वह सभा सभा नहीं है जहां वृद्ध नहीं हैं या वृद्ध नहीं होते हैं। जिस अर्थात जिस सभा में वृद्ध नहीं होते हैं वह सभा सभा नहीं है। या कहें कि किसी भी सभा में वृद्धों का होना आवश्यक है। यदि किसी सभा में वृद्ध नहीं है तो वह सभा जो है सभा नहीं कही जाएगी। क्यों नहीं कही जाएगी? क्योंकि जो वृद्ध हैं वे नीति की बातें कहते हैं, और नीति की बातें कहने वाले जिस सभा में न हो उन्हें हम उस सभा को सभा नहीं कहा जा सकता है। इसलिए कहा गया न सा सभा यत्र न सन्ति वृद्धा, वह सभा सभा नहीं है जहां वृद्ध नहीं होते हैं। न ते वृद्धा ये न वदन्ति धर्मम, और वे वृद्ध वृद्ध नहीं होते हैं या वृद्ध नहीं कहे जाते हैं जो धर्म की बातें नहीं कहते हैं, नीति की बातें नहीं कहते हैं। अर्थात वृद्धों की पहचान क्या है? वृद्ध वे होंगे, आयु से हो, अवस्था से हो, ज्ञान से हो, जिससे भी हो, लेकिन उन्हें धर्म की बातें कहना आवश्यक है। यदि वे धर्म की बातें नहीं कहते हैं, अवस्था से भले वृद्ध हो गए हैं, यदि मिथ्या लाभ करते हैं तो वो वृद्ध नहीं कहे जाएंगे। तो वृद्ध की पहचान यह है कि वे नीति की बातें करें, वे धर्म की बात करें। इसलिए कहा गया न ते वृद्धा ये न वदन्ति धर्मम, जो धर्म की बातें नहीं, जो धर्म की बातें नहीं करते हैं वे वृद्ध नहीं हैं। नासौ धर्मौ यत्र न सत्यमस्ति, और वह धर्म धर्म नहीं है। नासौ, न धन असौ इति नासौ, यहां पर दीर्घ स्वर संधि का प्रयोग हुआ है।
तो नासौ धर्मो नासौ धर्मो यत्र न सत्यमस्ति, धर्मो यत्र, यह संधि पद है, संधि को अलग करें। धर्म धन यत्र इति धर्मो यत्र, यहाँ पर विसर्ग संधि का प्रयोग हुआ है। तो नासौ धर्मो यत्र न सत्यमस्ति, सत्यमस्ति को भी तोड़ दीजिए, विच्छेद कर दें, सत्यम धन अस्ति इति सत्यमस्ति, यहाँ पर व्यंजन संधि का प्रयोग हुआ। तो नासौ न धन असौ सत्यमस्ति, सत्यम धन अस्ति और धर्मो यत्र धर्म धन यत्र। तो इस तरह से संधि युक्त जो पद हैं उन पदों को हम अलग करें तो अर्थ को समझना सरल होता है। इसी तरह से एक और पद दिख रहा है, यच्छलेनाभ्युपेतम, यत धन छलेन धन अभि धन उपेतम। तो इस तरह से इसको भी हम अलग कर लिए। तो यत धन छलेन, ये क्या हो गया, यहाँ पर व्यंजन संधि का प्रयोग हुआ। छलेन धन अभि, यहाँ पर छलेन धन अभि, यहाँ पर दीर्घ संधि का, दीर्घ स्वर संधि का प्रयोग हुआ। अभिधन उपेतम, यहाँ पर यण स्वर संधि का प्रयोग हुआ। तो इस तरह से एक शब्द में एक से अधिक संधियों का प्रयोग यहाँ यच्छलेनाभ्युपेतम शब्द में हुआ है। तो नासौ धर्मो यत्र न सत्यमस्ति, वह धर्म धर्म नहीं है जिसमें सत्य का तत्व न हो या जिसमें सत्य का समावेश न हो। न तत् सत्यम, और वह सत्य, और वह सत्य नहीं है। कौन सा सत्य नहीं है? यत् छलेनाभ्युपेतम, जो छल कपट से युक्त हो वह सत्य सत्य नहीं है। तो इस तरह से यहाँ पर बहुत ही नीति की बातें कही गई हैं, सभा की विशेषता बताई गई है, वृद्धों की विशेषता बताई गई है और साथ ही धर्म की विशेषता बताई गई और साथ ही सत्य को भी कसौटी पर कसा गया है। तो सभा की विशेषता क्या है कि सभा की विशेषता यह है कि उनमें वृद्ध होने चाहिए। और वृद्ध कौन होंगे? वृद्ध वो होंगे जो धर्म की बातें कहते हों, जो नीति की बातें कहते हों। और धर्म क्या है? धर्म वह है जिसमें सत्य का समावेश हो। और सत्य क्या है? सत्य उसे कहा गया है जो छल कपट से रहित हो, वह सत्य है। जो छल कपट से युक्त हो वह सत्य सत्य नहीं है। तो न सा सभा यत्र न संति वृद्धा, वह सभा नहीं है, या कहें कि वह सभा सभा नहीं है, यत्र न संति वृद्धा, जिसमें वृद्ध या अनुभवी लोग न हो। न ते वृद्धा, और वे वृद्ध वृद्ध नहीं हैं। ये न वदंति धर्मम, जो धर्म की बातें नहीं बोलते हैं। अर्थात वृद्ध वे ही कहले, कहलाएंगे जो धर्म की बातें कहते हों, जो नीति की बातें कहते हों। नासौ धर्मौ, नासौ धर्मो, और वह धर्म धर्म नहीं है, यत्र न सत्यमस्ति, जिसमें सत्यता का समावेश न हो या जिसमें सत्य न हो। न तत्सत्यम, और वह सत्य सत्य नहीं है, यच्छलेनाभ्युपेतम, जो छल कपट से युक्त हो। अर्थात सत्य उसे कहेंगे जो छल कपट से रहित हो, निष्पक्ष हो, तब वह सत्य सत्य कहलाए, कहलाएगा। तो इस तरह से इस श्लोक में बहुत महत्वपूर्ण बातें कही गई हैं। श्लोक से संबंधित विभिन्न प्रश्न पूछे जा सकते हैं, पूरे श्लोक का अर्थ पूछा जा सकता है, वाक्यांश का अर्थ पूछा जा सकता है, वस्तुनिष्ठ प्रश्नों पूछे जा सकते हैं। जैसे प्रश्न पूछा जा सकता है, न सा सभा यत्र न संति, उसके बाद फिर रिक्त स्थान कर दिया गया, चार विकल्प यहाँ पर दे दिया जाए आपको। तो रिक्त स्थान यदि दिया जाएगा तो क्या भरेंगे आप? वृद्धा भरेंगे। यदि चार विकल्प दे दिए गए, जैसे कह दिया गया वहां पर वृद्धा, धर्मम, सत्यम, अब इसमें से फिर क्या सही है? तो आप चूंकि श्लोक को भली भांति पढ़े हैं तो इसे जानते हैं। तो न सा सभा यत्र न संति वृद्धा, अर्थात वह सभा सभा नहीं है जिसमें वृद्ध नहीं है। वृद्धों की पहचान क्या बताई गई? वृद्धों की पहचान बताई गई कि जो अनुभवी हो, जो धर्म की बातें करते हो और ऐसी धर्म की बातें करते हो जो सत्य से युक्त हो और जो छल कपट से रहित हो। तो ये इनकी विशेषताएं बताई गई हैं। श्लोक से संबंधित इस तरह के विभिन्न प्रश्न पूछे जा सकते हैं। श्लोक का अर्थ, भावार्थ पूछा जा सकता है और श्लोक से संबंधित यह भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि श्लोक में प्रयुक्त जो अव्यय पद हैं उन अव्यय पदों को आप चुनकर लिखें। तो अव्यय पद कौन-कौन से हैं? जैसे न यह अव्यय पद है, यत्र अव्यय पद है। इसी तरह से आ, न का प्रयोग बार-बार आया है, तो न और यत्र जो है इसमें क्या है, ये अव्यय पद प्रयुक्त हुए हैं। प्रश्न पूछा जा सकता है, कथयन्ति इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके किम पदम प्रयुक्तम? अर्थात कथयन्ति इस क्रियापद के पर्याय के रूप में इस श्लोक में कौन सा पद प्रयुक्त हुआ है? कौन सा प्रयुक्त हुआ है? बिल्कुल सही, वदंती। तो उत्तर लिखेंगे, कथयन्ति इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके प्रयुक्त पदम अस्ति वदंती। जैसे वदंती का मतलब होता है बोलते हैं, इसी तरह से कथयन्ति का तात्पर्य भी क्या होता है, कहते हैं या बोलते हैं। प्रश्न पूछा जा सकता है, अधर्मम इति पदस्य विपर्यय पदम अस्मिन् श्लोके किम पदम प्रयुक्तम? अर्थात अधर्मम इस पद के विलोम पद के रूप में कौन सा पद इस श्लोक में प्रयुक्त हुआ है? उत्तर क्या होगा? बिल्कुल सही, उत्तर है धर्मम। तो उत्तर लिखेंगे अधर्मम इति पदस्य विपर्यय पदम अस्मिन् श्लोके प्रयुक्त पदम अस्ति धर्मम। ऐसे ही श्लोक में जो संधियुक्त पद हैं, जैसे नासौ, इसका संधि विच्छेद करने के लिए कहा जा सकता है। धर्मो यत्र संधि विच्छेद करने के लिए कहा जा सकता है। सत्यमस्ति संधि विच्छेद करने के लिए कहा जा सकता है। यच्छलेनाभ्युपेतम, इसको भी संधि विच्छेद करने के लिए कहा जा सकता है। तो इन सभी का हमने संधि विच्छेद करके देख लिया है। निश्चित रूप से आप अभ्यास भी करेंगे इसका, और इन इस तरह के जो प्रश्न पूछे जाने वाले प्रश्न हैं, इन प्रश्नों को भी आप सरलता से हल कर पाएंगे।